इस सीन में हमें यहाँ इस जीप पर बैठकर सिर्फ वरुण ही आता हुआ दिखाई देता है और वरुण ने यहाँ ब्लैक कलर का जैकेट भी पहना होता है। पर दूसरे इस सीन में हमें वरुण के गोदी में कृति बैठी हुई दिखाई देती है और इस सीन में हमें वरुण ने स्काइश ब्लू कलर का जैकेट पहना हुआ दिखाई देता है।
ए हे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।
इस सीन में Kajol और शाहरुख यहाँ इस टूटे हुए प्लेन पर खड़े होते हैं और हमें दिखता है कि Kajol का एक पल्लू या कोई कपड़ा हवा में उड़ रहा होता है जिसका कलर ब्लैक होता है और उसके एंड का कलर ऑरेंज होता है। पर दूसरे सीन में जब कैमरा नजदीक से दिखाते हैं तब हमें Kajol के हाथ में ये पूरा का पूरा ऑरेंज कलर का कपड़ा दिखाई देता है।
मैं कब हो गया ये?
यहाँ जब Kajol और शाहरुख एक दूसरे की तरफ दौड़ रहे होते हैं तब हमें उनके पीछे ये पहाड़ दिखाई देता है और इस पहाड़ की चोटी पर जो पेड़ होते हैं उनमें हमें कहीं भी कोई भी गैप नहीं दिखाई देता। पर दूसरे सीन में जब कैमरा दूर से दिखाते हैं तब हमें इस पहाड़ की चोटी पर इन पेड़ों के बीच में गैप दिखाई देता है जो कि पहले वाले सीन में वहाँ नहीं होता।
गजब टोपीबाज आदमी।
यहाँ जब वरुण इस जीप के छत पर बैठकर यहाँ आ रहा होता है तब कुछ लोग झंडा फहराते हुए हमें दिखाई देते हैं जो कि रोड के साइड में खड़े होते हैं। पर दूसरे सीन में हमें वरुण के ठीक पीछे ही वो झंडे लहराते हुए दिखाई देते हैं। ये कब हुआ भाई?
जा पूछ क्या।
इस सीन में हमें इन कार्स के बीच में बहुत गैप दिखाई देता है पर दूसरे सीन में हमें यहाँ ये कार्स एक दूसरे से बहुत नज़दीक खड़ी हुई हमें दिखाई देती है।
कोई सेंस है इस बात की?
इस सीन में हमें यहाँ इस ब्रिज पर ये पाँच छह तोप रखी हुई दिखाई देती है। पर दूसरे सीन में जब कैमरा ब्रिज के साइड से दिखाते हैं तब हमें यहाँ ब्रिज पर एक भी तोप रखी हुई नहीं दिखाई देती।
अरे गायब।
इस सीन में जब शाहरुख Kajol को कुछ बात बता रहा होता है तब हमें शाहरुख का अंगूठा सीधा और Kajol के कान के आगे दिखाई देता है। पर दूसरे सीन में जब कैमरा अपोजिट साइड से दिखाते हैं तो हमें शाहरुख का अंगूठा मुड़ा हुआ और Kajol के कान पर रखा हुआ दिखाई देता है। इस सीन में हमें शाहरुख इस टूटे हुए प्लेन पर खड़ा हुआ दिखाई देता है। पर दूसरे सीन में जब कैमरा नजदीक से दिखाते हैं तो हमें शाहरुख के राइट साइड में ये बाइक खड़ी हुई दिखाई देती है जो कि पहले वाले सीन में यहाँ थी भी नहीं।
इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई?
यहाँ हमें कृति के साइड में ये लड़कियां डांस करती हुई दिखाई देती है पर दूसरे सीन में हमें यहाँ कृति अकेले ही चल के आती हुई दिखाई देती है। तो कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो, ये आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो यारो, ऐसे ही मूवीज की mistakes देखने के लिए।